आज की जो स्पेस्टाल सेक्शन होने बाला है और आपकी जिंदेगी में कुछ बदलाओ लानिंग के लिए और यह बदलाओ सच में आएगा अगर मेरे बात को आप तेही धंग से समझते हैं तो और धंग से समझने के लिए पहले पूरी तरसे वीडियो को देखना पड़ेग अजर बीना सब्सक्राइब करते हुए आप वीडियो को देखते हैं तो आप जिंदेगी में काफी सारे चीज़ें कीप भी कर सकते छोड़ सकते और आगे बनने की आपको बहुत ही टाइम लेएगा ठीक है करवा हो सकता है राते बाकी सच है क्योंकि करेड़ा भी करवा है बट सहत के लिए बहुत ही अच्छा है अगर आप कुछ भी काम करने की शोचे हैं तो दो काम आपकी सामने में आता है एक होता है simple and smart way and दूसरा होता है it's very difficult and totally long way दो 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 चीज़ा आता है हर्दम आप क्या करना चाहते हैं आप खुद को चूज करना पड़ेगा हैं दीके सभी लोग smart बन नहीं सकते सभी लोग हाड़वार्ण कर नहीं सकते सभी लोग smart बनन नहीं सकते सभी लोग Hmm सभी लोग i come hard नहीं सकते के के टुगरी को को दो बनाये गया है तक जानते हैं आज की डेट में इंडिया में कम से कम 135 करोड की आवादी है और उनमें से सिर्फ 5% लोग वो है जो कि अरभपती है बाकि 95% लोग मेंनें उनमें से मैं अब कुछ आवरेज बता रहा हूं उनमें से क्या होता है उनमें से 20 लोग एक अच्छा खासा लाइक rer है जी रहे हैं जैसे उनके पास एक अच्छा खासा मकान है वburst एधेरे घुमने के लिए कहीं भी機 प्लाइड मैं आ सकता है जा सकते हैं इस मैं एक तरहें एक आच्छा कार भी है घर में के लिए एक आच्छा घर भी है और काशा कड़ीन लाइक कुछ भी जाखर होगा कि इस य recap और कशीखальный करभी कितना आएंगे सादिंगे क्या अन Solar अगर 20 पर्शन्ट लोग के पास हो है 5 पर्शन्ट जो लोग्जिर बात क्या अम्बार ने किरेगा अम्बा ने बोल दिये टाटा बोल दिये विल्ला बोल दिये को किसी कोई नाम ले लिजिए वो 5% में आएंगे बाकी 20% लोग मैं अभी थोड़ी दर पहरे जो सीज़ी पता है आपको वो 20% में आएंगे उसके बाद और बाकी रहे 75% लोग जिसको बोला आता है मिडल क्लास केटेगोरी मिडल क्लास का केटेगोरी क्या मतलब दिखिए आज की डेट में काफी सारे लोग के पास दिखावा करने के लिए दो बहुत कुछ है बाकी अंदर कुछ भी नहीं है दिखावा से काम नहीं चलता है अगर कुछ भी आज कुछ प्रॉलम हो जाता है तो कि आक्सन लेने के लिए कुछ भी नहीं होता है, आक्सन लेने के लिए उनके पास कुछ भी नहीं होता है, आक्सन क्यों नहीं ले सकते हैं, सवाल भी कर सकते हैं, आक्सन क्यों नहीं ले सकते हैं, इसी लिए नहीं ले सकते हैं, वो आक्सन लेने से डरते हैं, घबराते हैं, क् और साथ, वह चीज़े मुझे अछ happen high 5等 मुझे वहां से कुछ rejection मिल गई तो मैसे मेरा business नुख्वा जा सकता है, और उसके बाद वह इस दर पेदा होता है अगे नहीं बढ़ सकते हैं और उन में वह मेर से आपको मिल जाएंगे करेवन 50% लोग इसी तरह मिल जाएंगे इसी तरह पुरा अलव इंडिया की बात कर रहा है आपको 50% 75 पता रहा है आपको 50% लोग कुछ निया नहीं कर सकते इसलिए क्योंकि उनकी अंदर इस तरह डर आ जाता है जिसकी वारा से उन लोग को आगे बढ़ना बहुत ही मुश्किल लगता है अगर आप इस तरह सोचते हैं तो आप भी आगे नहीं बढ़ सकते हैं क्योंकि आगे बंढने कि यए आपको इक बात करने पड़ेगा तो representation करने पढ़ेगा अगाए मजलें ज़ेना पड़ेगा उसके बाद ले अगर आप अगर आप भी बड़ा बना चाहते हैं आप कुछ बड़ा करना चाहते तो आप को सबस्टना पड़ेगा उसके आप पिछे आ पड़ेगा उसके उसके बाद आप के अंदर दूनिया थोकें आपकी दिमागे अगर आप बड़ा करना चाहते तो कुछ पहले आपको स्टेप लना पड़ेगा अच्छ लेना पड़ेगा उसकी उपर गहां में जब कुछ बिजन सुरू करता हूं मुझे मी लगता है दो तीन मिनमझी तुन मेरे पास आजाता है वारी जोचता हूं जहां होता है मेरे अनदर काई अगर आप बीजनर करता है आप कुछ बड़ा करने के लिए तो पहले अक्षान लीजिए सोचने के बस बात ज्यादा मस्त ची अगर देखेंगे तो आपके सामने रेजल्ट आपके पास होगा आपके सामने होगा स्मार्ट वर्क वो होता है जो की आक्षन लेते हैं हार्ड वर्क वो होता है जो को वही बात को लेकर बस चुप रहे जाते हैं इसलिए उन लोग को वही जगा मिलता है जो लोग आक्सन नहीं लेते हैं, उन लोग को हाड़वार कहीं करना पड़ेगा, उसी जागा में रहना पड़ेगा, कुछ करने लायक ही नहीं बचते हैं लोग, इस तरह इंडिया बें 50% लोग हैं, स्वक्राइब कोड के अंदर 50% लोग इसा हैं जो कि आक्सन नहीं लेते हैं, 25% और बचे हैं, मैं बतारा हूं 25% के अंदर होता क्या है, 25% के अंदर लोगरमिल क्लास केट्री आता है, लोगरमिल क्लेश तो हो गए आपको बता तरहिंगा 50% में आता है अपकी percentage में आगे आपको यह जो percent बाकि 25 परसन में आपको मिल जाएंगे आपको 25 परसन में 25 परसन लोग मिल जाएंगे जो कि lower middle class वो लोग का सोच ही नहीं जाएगा मैं कुछ करूँ मैं कुछ करके अगर मैं कर दिया तो वो कुछ बोल देगा मेरा पडोसी ऐसा है मेरा दादा ऐसा है मेरा पापा ऐसे है मेरा मामा जी ऐसे है इस तरह सोचेंगे वो लोग की सोचेंगे लोग अपने आफ पास देखते हैं यह मेरा पास क्या है यह मेरा पास क्या है उसके बाद वो कुछ सोचेंगे बड़ करेंगे नहीं करेंगे नहीं ना करने की वज़ा है वो करता करना तो बहुत चाहते हैं बाकि ना करने की वज़ा है कि मेरा पापा ने कुछ ना बोलेगा त उनके उपर बहुत थरक पड़ता है उन लोई मोड़ोटलस लोग की उपर बहुत ही है साइद बात आपको अच्छा नहीं लगता होगा साइद मेरे बात आज वाकि हाकिकत यही है 25% जो कि में 20% इस तरह निकल जाते हैं जो कि मेरा इस तरह एसे बोलेंगे मेरा भाव भीया ऐसे बोलेंगे मेरा पापा ऐसे बोलेंगे मेरा मामा ऐसे बोलेंगे मेरा अंकल ऐसा बोलेंगे मेरा पडोसी ऐसा बोलेगा मेरा भावी ऐसा बोलेंगे मेरा बेहन ऐसा बोलेगा कोई मुझे देख लेगा कोई मुझे ऐसे बोलेगा इस तरह पहां सोचेंगे आप कर नहीं सकते हैं इसलिए वो जो लोए मिल क्लास की लोग वो अंदर ही रहे जाते हैं दब के बाकिल रहेगा आपकी पूरे लास्ट 5% लोग जो है लोएर क्लास फैमिलीज लोएर क्लास का मतलब सिर्फ लेवर केटिगरी आज गयें 300-500 रुपे की रोजाना कमा के लेके आएं घर में खाना पिना किये बस उसमें मस्तर हैं उन लोग को क्या मिलता हैं? सरकार की तरफ से घर मिलता है और दवाई मिलता है मेडिकल फैसलिटीस मिलता है एक रुपे दू रुपे की चावल मिलता है इस तरह बहुत सारे F3D मिलता है उन लोग को government help कर लेता है बाकि जो lower middle glass और middle glass की लोग उनमें से कुछ नहीं मिलता है ना मिलता है ना कुछ करके भी दिखा सकते है इसलिए दोस्तों अगर आपने भी कुछ सोचे हैं कुछ करके दिखाने के लिए तो action लीजिए काम केजिए आज से अभी से इसी बत से देखेंगे आपकी उपर कितना लोग अभारी होंगे कितना लोग आपकी तारीफ करेंगे अगर काम नहीं करेंगे तो आपको कोई पुछने वाला नहीं है हाँ और एक बात बताओंगा आपको आप अच्छा करेंगे लोग कहेंगे बंदा ऐसा है बंदा अच्छा है बंदा खराब है बंदा गाड़ी चला रहा है बंदा फ्लाइट में गया था बंदा यहां पर छोड़को कहीं दूसरे कंट्री में रह रह रहे हैं बंदा किसी के सब भाग गया है किसी को लेके भाग गया है बंदा नुक्स कहने का तरीका कुछ अलग अलगेता है कोई कैसे तरीक भी बोलेगा आपको वह आपकी डिपेंड करता है आप क्या करते हैं और लोग का रियाक्शन कैसा रहता है इसके उपर ठीक है जब तक आपकी मंजिल ना मिल जाए ठीक है और आप सक वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू और थैंक यू वेरे मस्ट थैंक यू